हेलो जी नमस्ते, chhattisgarh rojgar news में आपका स्वागत है। मैं हूं विजय चौहान और आपके लिए लेकर के आ गए हैं परमानेंट सरकारी भर्ती की एक नई नोटिफिकेशन। छत्तीसगढ़ शासन आपदा एवं राजस्व विभाग के द्वारा दो अलग अलग विभागों में भर्ती के लिए नोटिफिकेशन का प्रकाशन किया गया है। कार्यालय कलेक्टर जिला bilaspur छत्तीसगढ़ के अंतर्गत जो है परमानेंट सरकारी भर्ती के लिए नोटिफिकेशन का प्रकाशन किया गया है। छत्तीसगढ़ शासन द्वारा राजस्व एवं आपदा प्रबंधन विभाग और भू अभिलेख शाखा के अंतर्गत जिला bilaspur में जो है यहाँ पर परमानेंट सरकारी भर्तियां की जाएंगी। इस भर्ती के लिए महिला और पुरुष दोनों तरह के अभ्यर्थी 15 तारीख छठे महीने 2023 तक पंजीकृत डाक के माध्यम से या फिर Speed Post के माध्यम से आवेदन प्रस्तुत कर पाएंगे। छत्तीसगढ़ शासन राजस्व एवं आपदा प्रबंधन विभाग और भू अभिलेख शाखा के अंतर्गत विभिन्न पदों पर जो है भर्तियां की जाएंगी। बात करें पदों के विवरणों के बारे में, सबसे पहली जो पद यहाँ पर निकाली गई है राजस्व एवं आपदा प्रबंधन विभाग के अंतर्गत निकाली गई है, जिसमें शीघ्र लेखक वर्ग 3 की भर्तियां की जाएंगी। शीघ्र लेखक वर्ग 3 की टोटल 2 पदों पर जो है भर्तियां की जाएंगी। जो अभ्यर्थी शीघ्र लेखक वर्ग 3 के लिए आवेदन प्रस्तुत करेंगे, पे मैट्रिक लेवल 8 के आधार पर प्रति माह जो है उनको वेतन दिया जाएगा। वहीं दूसरे नंबर की पद यहाँ पर निकाली गई है सहायक ग्रेड 3 की, जिसमें टोटल 56 पदों पर भर्तियां की जाएंगी। सहायक ग्रेड 3 की टोटल 56 पदों पर भर्ती होगी, जिसमें पे मैट्रिक लेवल 4 के आधार पर प्रति माह इनको वेतन यहाँ पर दिया जाएगा। तीसरे नंबर की पद निकाली गई है steno typist की, जिसमें टोटल 4 पदों पर steno typist की भर्तियां की जाएंगी। जो अभ्यर्थी steno typist के पद के लिए आवेदन प्रस्तुत करेंगे, पे मैट्रिक लेवल 4 के आधार पर प्रति माह इनको वेतन दिया जाएगा। चौथे नंबर की पद निकाली गई है वाहन चालक की। वाहन चालक की टोटल 12 पदों पर भर्तियां की जाएंगी। जो अभ्यर्थी वाहन चालक के पद के लिए आवेदन प्रस्तुत करेंगे, पे मैट्रिक लेवल 4 के आधार पर इनको भी वेतन दिया जाएगा। वहीं पांचवें नंबर की पद निकाली गई है भृत्य की। भृत्य की टोटल अगर भर्ती की बात करें तो 25 पदों पर भृत्य की भर्तियां की जाएंगी। जो अभ्यर्थी भृत्य के पद के लिए आवेदन प्रस्तुत करेंगे, पे मैट्रिक लेवल 1 के आधार पर जो है इनको प्रति माह वेतन दिया जाएगा। वहीं छठवें नंबर की पद निकाली गई है chowkidar की। chowkidar की टोटल 8 पदों पर जो है भर्तियां की जाएंगी। जो अभ्यर्थी chowkidar के पद के लिए आवेदन प्रस्तुत करेंगे, पे मैट्रिक लेवल 1 के आधार पर इनको प्रति माह वेतन दिया जाएगा। सातवें नंबर की पद कैटेगरी है orderly की। orderly के लिए केवल एक पदों पर जो है भर्तियां की जाएंगी। जो अभ्यर्थी orderly के लिए आवेदन प्रस्तुत करेंगे, पे मैट्रिक लेवल 1 के आधार पर इनको प्रति माह वेतन दिया जाएगा। आठवें नंबर की पद निकाली गई है farrash की। farrash में केवल 7 पदों पर जो है भर्तियां की जाएंगी। जो अभ्यर्थी farrash के पद के लिए आवेदन प्रस्तुत करेंगे, उनको पे लेवल 1 के आधार पर प्रति माह वेतन दिया जाएगा।
नौवें नंबर की पद निकाली गई है यहाँ पर प्रोसेस सर्वर की, जिसमें टोटल नौ पदों पर जो है यहाँ पर प्रोसेस सर्वर की भर्ती की जाएगी। पे मैट्रिक लेवल वन के आधार पर प्रोसेस सर्वरों को जो है यहाँ पर वेतन दिया जाएगा। राजस्व विभाग के अंतर्गत नौ अलग अलग कैटेगरी में भर्तियां जो है निकाली गई हैं। वही बात करें दूसरी विभाग की, भू अभिलेख शाखा के अंतर्गत यहाँ पर बता दें सहायक ग्रेड थ्री की भर्तियां की जाएंगी। सहायक ग्रेड थ्री की टोटल आठ पदों पर जो है यहाँ पर भर्तियां निकाली गई हैं। इस आठ पद की भर्ती के लिए जो अभ्यर्थी आवेदन प्रस्तुत करेंगे पे मैट्रिक लेवल फोर के आधार पर प्रतिमाह जो है इनको वेतन दिया जाएगा। राजस्व विभाग और भू अभिलेख शाखा के अंतर्गत दो अलग अलग विभागों में जो है यहाँ पर भर्तियां निकाली गई हैं। राजस्व विभाग के अंतर्गत नौ अलग अलग तरह के पदों पर भर्ती निकाली गई है। वहीं भू अभिलेख शाखा के अंतर्गत एक ही श्रेणी में जो है यहाँ पर भर्तियां निकाली गई हैं, जिसके लिए महिला और पुरुष दोनों तरह के आवेदक जो है आवेदन प्रस्तुत कर पाएंगे। वहीं बात करें इन पदों की शैक्षणिक योग्यता और अन्य तरह की अर्हताएं के बारे में, तो जो भी अभ्यर्थी शीघ्र लेखक वर्ग थ्री के लिए आवेदन प्रस्तुत करेंगे उनके पास बारहवीं कक्षा के बाद जो यहाँ पर कंप्यूटर की डिग्री होनी चाहिए। जो अभ्यर्थी शीघ्र लेखक हिंदी या फिर जो अभ्यर्थी शीघ्र लेखक अंग्रेजी के पद के लिए आवेदन प्रस्तुत करेंगे उनकी क्वालिफिकेशन अलग अलग तरह की यहाँ पर बताई गई है। साथ ही साथ द्विधारी शीघ्र लेखक की भी भर्तियां की जाएंगी। तो शीघ्र लेखक की टोटल तीन अलग अलग कैटेगरी में भर्तियां की जाएंगी। ऐसे अभ्यर्थी जिनके पास छत्तीसगढ़ शासन या फिर मध्य प्रदेश शासन के अंतर्गत हिंदी में शीघ्र लेखन या फिर मुद्र लेखन परीक्षा उत्तीर्ण करने की डिग्री है, वे अभ्यर्थी शीघ्र लेखक हिंदी के लिए जो है आवेदन प्रस्तुत करेंगे। ऐसे अभ्यर्थी जिनके पास अंग्रेजी में शीघ्र लेखन या फिर मुद्र लेखन परीक्षा उत्तीर्ण करने की डिग्री है, वे जो है अंग्रेजी के लिए आवेदन प्रस्तुत करेंगे। और ऐसे अभ्यर्थी जिनके पास हिंदी और अंग्रेजी दोनों में हिंदी शीघ्र लेखन या फिर अंग्रेजी मुद्रा लेखन परीक्षा उत्तीर्ण करने की डिग्री है, वे जो है दोनों के लिए अप्लाई कर पाएंगे। शीघ्र लेखक वर्ग थ्री की तीन अलग अलग कैटेगरी में जो है यहाँ पर भर्तियां निकाली गई हैं। वहीं दूसरे नंबर की जो पद रखी गई है सहायक वर्ग थ्री की, जिसमें बारहवीं कक्षा के बाद कंप्यूटर पास अभ्यर्थी जो है इसके लिए आवेदन प्रस्तुत कर पाएंगे। कंप्यूटर में हिंदी टाइपिंग की जो गति है पाँच हज़ार की डिप्रेशन की होनी चाहिए। तीसरे नंबर की पद कैटेगरी है steno typist की, जिसमें बारहवीं कक्षा के बाद जो है यहाँ पर आपके पास कंप्यूटर की डिग्री होनी चाहिए और कंप्यूटर में हिंदी शीघ्र लेखन की जो गति है साठ शब्द प्रति मिनट की यहाँ पर होनी चाहिए। वे अभ्यर्थी steno typist के पद के लिए जो है आवेदन प्रस्तुत कर पाएंगे। वहीं बात करें अगली पद के बारे में, तो वाहन चालक के लिए तो केवल आठवीं पास अभ्यर्थी जो है वाहन चालक के पद के लिए आवेदन प्रस्तुत कर पाएंगे। आठवीं कक्षा के साथ जो है आपके पास चार चक्का मोटर चलाने का जो है वैध लाइसेंस आपके पास होना चाहिए, तब आप वाहन चालक के पद के लिए आवेदन प्रस्तुत कर पाएंगे। बाकी सभी पद जैसे कि भृत्य, chowkidar, orderly, farrash और प्रोसेस सर्वर के लिए पाँचवीं पास यहाँ पर मांगा गया है।
ऐसे ही अभ्यर्थी जिन्होंने अपनी आठवीं कक्षा या फिर पांचवी कक्षा ग्रेडिंग सिस्टम से पास किया हुए हैं, इन अभ्यर्थियों के लिए जो यहाँ पर ग्रेडिंग में कितने कितने अंक बनेंगे, कितने प्रतिशत अंक बनेंगे, उस संबंध में जो है जानकारी दिया गया है। तो जो भी अभ्यर्थी आठवीं कक्षा या फिर पांचवी कक्षा में ग्रेडिंग सिस्टम से पास किए हुए हैं, इस चार्ट को अच्छे से देख सकते हैं और इसी के आधार पर जो है आवेदन प्रस्तुत करते समय अपने प्रतिशत को जो है यहाँ पर लिख सकते हैं। वहीं बात करें आयु सीमा के बारे में, तो जो भी आवेदक इसके लिए आवेदन प्रस्तुत करेंगे 18 से 35 वर्ष के बीच में जो है उनकी उम्र सीमा होनी चाहिए। उम्र सीमा की जो गणना है 1 जनवरी 2023 की स्थिति में जो है यहाँ पर की जाएगी। वहीं बात करें आवेदन प्रस्तुत करने की प्रक्रिया के बारे में, तो जो भी आवेदक इसके लिए आवेदन प्रस्तुत करेंगे, आवेदन के साथ स्वयं का पता लिखा हुआ पाँच रुपये का डाक टिकट लगा के एक खाली लिफाफा जो है आपको लगाना होगा। खाली लिफाफा की जो साइज है नौ गुणी चार की जो है यहाँ पर होनी चाहिए। वहीं बात करें आवेदन प्रस्तुत करने की प्रक्रिया के बारे में, तो जो भी आवेदक इसके लिए आवेदन प्रस्तुत करेंगे कलेक्टर bilaspur छत्तीसगढ़ के पते पर केवल रजिस्टर्ड डाक के माध्यम से या फिर Speed Post के माध्यम से जो है आप आवेदन प्रस्तुत यहाँ पर कर पाएंगे। वहीं बात करें इस भर्ती की चयन की प्रक्रिया के बारे में, तो जो भी अभ्यर्थी शीघ्र लेखक वर्ग थ्री के लिए आवेदन प्रस्तुत करेंगे या फिर सहायक वर्ग थ्री के लिए आवेदन प्रस्तुत करेंगे या फिर steno typist के लिए या फिर वाहन चालक के लिए आवेदन प्रस्तुत करेंगे, तो इन चार पदों की जो भी भर्ती यहाँ पर की जाएगी। बता दें यहाँ पर जो भी भर्ती निकाली गई है चार तरह के पदों के लिए जो है आपको यहाँ पर कौशल परीक्षा के आधार पर जो है आपका चयन यहाँ पर किया जाएगा। बाकी सभी पद जैसे कि भृत्य, chowkidar, orderly, farrash, प्रोसेस सर्वर की जो भी नियुक्ति होगी कक्षा पांचवी उत्तीर्ण परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर मेरिट के आधार पर जो है बाकी की भर्तियां यहाँ पर की जाएंगी। जो भी अभ्यर्थी इन पदों के लिए आवेदन प्रस्तुत करना चाहते हैं, यहाँ पर आवेदन पत्र के प्रारूप के बारे में बताया गया है, जिसमें आप शीघ्र लेखक वर्ग थ्री, सहायक वर्ग थ्री, steno typist, वाहन चालक, भृत्य, chowkidar, orderly, farrash, प्रोसेस सर्वर के पद के लिए जो है आवेदन प्रस्तुत कर पाएंगे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, जहां से जुड़ करके आवेदन पत्र के प्रारूप को आप डाउनलोड कर पाएंगे और आवेदन पत्र में मांगी गई जानकारी को अच्छे से भर करके पंजीकृत डाक के माध्यम से या फिर Speed Post के माध्यम से आवेदन प्रस्तुत कर पाएंगे। दो अलग अलग विभागों के अंतर्गत टोटल 132 पदों पर जो है यहाँ पर भर्तियां निकाली गई हैं। 132 पदों की भर्ती के लिए महिला और पुरुष दोनों तरह के अभ्यर्थी जो है पंजीकृत डाक या फिर Speed Post के माध्यम से आवेदन प्रस्तुत कर पाएंगे। आवेदन प्रस्तुत करने की अंतिम तिथि 15 तारीख छठे महीने 2023 तक की रखी गई है।